हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों मैं हूं अरफाज और आप देख रहे हैं भारत की बात। दोस्तों आज हो चुका है 23 july 2022, तो आज दिन भर की हर छोटी बड़ी खबर लेके आए हैं आपके लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह का हर दिन का अपडेट मिलता रहेगा। दोस्तों बात करते हैं कि बिहार के जमुई में कुख्यात नक्सली पिंटू राणा और करुण दी ने पुलिस के समक्ष सरेंडर कर दिया है। दो दिन से दिन भर नक्सली पिंटू राणा के सरेंडर की चर्चा पर अब विराम लग गया है। जोनल कमांडर पिंटू राणा के हथियार डाल देने को लेकर कई दिनों से उहापोह की स्थिति बनी हुई थी। बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़ तक अपने आतंक का जाल फैलाने वाले दुर्दांत नक्सली पिंटू राणा के सरेंडर की पुष्टि एएसपी अभियान ओम प्रकाश सिंह ने की है। गौरतलब है कि पिछले दिनों तीन नक्सली सरेंडर के करने के बाद से ही चर्चाओं का बाजार गर्म था कि एक बार नक्सली कमांडर सरेंडर करने वाला है, लेकिन अब इस सूचना पर मुहर लग गई है। पिंटू राणा और बिहार और झारखंड दोनों राज्यों ने इनाम रखा था कि पिंटू का आतंक बिहार के अलावा झारखंड और छत्तीसगढ़ में भी रहा है। नक्सली संगठन में उनका कद काफी बड़ा रहा। जानकारी के मुताबिक झारखंड में पिंटू राणा के ऊपर पांच लाख तो बिहार में एक लाख रुपए का इनाम घोषित था। बताया जा रहा है कि पिंटू राणा की पत्नी भी दुर्दांत नक्सली है और उस पर भी भारी इनाम घोषित किया था। पिंटू राणा की पत्नी करुणा ने भी सरेंडर किया है। दोस्तों बात करते हैं कि शुक्रवार को सीबीएसई बोर्ड के 10वीं और 12वीं के रिजल्ट घोषित होते ही कहीं खुशी तो कहीं गम का माहौल हो गया था। जो सफल छात्र हुए वो अपने अगले टारगेट में लग गए, लेकिन जो असफल हुए या जिनके नंबर मार्क्स कम आए हैं वो छात्र डिप्रेशन में ना जाए। उनके लिए एक आईएएस अफसर ने अपनी 10वीं के नंबर सोशल मीडिया पर शेयर किए, जिसमें उनकी 44 परसेंटेज बने थे। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी अवनीश शरण ने अपने ट्विटर हैंडल पर अपने 10वीं से लेकर ग्रेजुएट तक के मार्क्स शेयर करते हुए ट्वीट किया। अवनीश 10वीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा में थर्ड डिवीजन यानी तृतीय श्रेणी से पास हुए थे। उन्होंने चवालीस दशमलव सात प्रतिशत अंक प्राप्त किए थे। इसके अलावा उन्होंने बताया कि सीडीएस और सीपीएफ में वह फेल हो चुके थे। इसके बावजूद वो आईएएस अफसर चुने गए और उन्हें 1999 में छत्तीसगढ़ कैडर मिला। दोस्तों बात करते हैं कि ज्वार को पश्चिमी महाराष्ट्र और मराठवाड़ा का मुख्य फसल माना जाता है, लेकिन समय बीतने के साथ साथ फसल पैटर्न में बदलाव आ रहा है। फिर किसान कम लागत पर अधिक उत्पादन देने वाले फसलों पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। सोलापुर जिले के मंगलवेधा से मालदान ज्वार को इसके उत्पादन, गुणवत्ता और अच्छे स्वाद के कारण जीआई टैग मिला हुआ है। इसके बावजूद खरीफ सीजन में ज्वार की जगह किसानों ने सोयाबीन की खेती पर जोर दिया है। अब सोयाबीन के बुआई क्षेत्र में वृद्धि हो रही है। तस्वीर से पता चलता है कि ज्वार के खेत पर अब सोयाबीन का कब्जा हो चुका है। किसान भी अब की खेती पर फोकस कर रहे हैं। बाजार की मांग और उत्पादन लागत को देखकर ही फसल प्रणाली को महत्व दे रहे हैं। ज्वार की कीमत और अधिक मेहनत को देखते हुए किसान अब सोयाबीन और कपास की बुआई पर ध्यान दे रहे हैं। जीआई टैग प्राप्त क्षेत्र में ज्वार के लिए बाजार उपलब्ध भी नहीं है और ज्वार की खेती में इतना मुनाफा भी नहीं मिल रहा था। यही कारण है कि किसानों ने सोयाबीन को प्राथमिकता दी है। उन्हें बड़ी मेहनत से होने वाली फसलों में आमदनी बहुत कम हो रही थी। इसी को ध्यान में रखते हुए किसानों ने सोयाबीन को तरजीह दी है। दोस्तों बात करते हैं कि प्रदेश में मानसून धीरे धीरे असर दिखा रहा है। शुक्रवार को बिहार के ज्यादातर जिलों में बादल छाए रहे और कई स्थानों पर बारिश हुई। मौसम विज्ञान केंद्र ने आज शनिवार को प्रदेश के चार जिलों में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। इन चार जिलों में पूर्णिया, किशनगंज, अररिया और सुपौल शामिल है। इसके साथ ही सोलह और जिलों में शनिवार को मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। अगले दो दिनों तक मौसम की बात करें तो प्रदेश में वर्षा के आसार है। मुजफ्फरपुर और दरभंगा जिले में अगले दो से तीन दिनों में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। मेघ गर्जन की भी संभावना है। दिशा निर्देश दिया गया है कि इस मौसम को देखते हुए लोग सतर्क और सावधान रहे। यदि खुले में हो तो किसी पक्के मकान में जाए, ऊंचे पेड़ और बिजली के खंभे से दूर रहे। दोस्तों बात करते हैं कि बिहार बीजेपी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर निशाना साधा है। साथ ही बीजेपी ने राहुल गांधी को बच्चों से सीखने की सलाह दी है। दरअसल राहुल गांधी अपने ट्विटर पर सीबीएसई बोर्ड दसवीं और बारहवीं रिजल्ट जारी होने पर सफल हुए विद्यार्थियों को बधाई देते हुए इसमें उसने दसवीं और बारहवीं की जगह बारहवीं और बारहवीं लिखा था। इस ट्वीट को स्क्रीनशॉट लेते हुए बिहार भाजपा ने राहुल गांधी पर तंज कसा है। राहुल गांधी ने सीबीएसई बोर्ड से पास हुए बच्चों को बधाई देते हुए ट्वीट किया कि सीबीएसई कक्षा बारहवीं और बारहवीं परीक्षा में उत्तीर्ण हुए सभी विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। आपके भविष्य के सभी प्रयासों में अपार सफलता की कामना करते हैं। बिहार भाजपा ने राहुल गांधी के इस ट्वीट पर तंज कसते हुए ट्वीट किया, राहुल गांधी जी दसवीं और बारहवीं होता है, बारहवीं बारहवीं नहीं, नहीं पता था तो बच्चों से पूछ लेते, ऐसे कमेंट करने की क्या जरूरत थी आपको। दोस्तों आज का न्यूज यहीं तक, मिलते हैं अब कल की हर छोटी बड़ी खबरों के साथ।